सिमान्चल के महत्वपून जीला कटिहार में 2024 की लोकसभा चुनाब को लेकर अभी से ही राजनीतिक तपिस बढ़ने लगी है खास कर इंडिया गडबंधन भले ही राश्टी अस्तर पर एकता का दावा कर लेकिन कटिहार लोकसभा सीट पर जद्यू काबी जोने के पाउचूद कॉंग्रेस राज्यद और माले भी अपना अपना दावा कर रहे हैं ऐसे में इंडिया गडबंधन की राजनीतिक सूर लहरी जमीनी अस्तर पर भी खड़ती दिख रही है दरसल कटिहार की राजनीतिक समीकरन भी कुछ ऐसा ही है कॉंग्रेस के राश्टी महसचीब सहपूर्ब सांसत तारी कनबर लोकसभा चुनाब को लेकर हमेशा कटिहार को ही अपना कर्म भूमी चुनते रहे हैं इस बीच पिछले चुनाब में भी वर्तमान जद्यू सांसत दुलाल चंद गोसामी भाजपा के सहयोग से कॉंग्रेस नेता तारी कनबर को मात देखकर सांसत बने थे इसलिए कॉंग्रेस भी अपने दिखज नेता के लिए एक बार फिर इस सीट की मांग कर रहे हैं हलाकि कॉंग्रेस नेता तारी कनबर कहते हैं कि सीट बितरन का फैसला कौर केमेटी के मीटिंग में ही होगा लगतार कटिहार के बलरामपूर विधान सभा की बिधायक रहे माले विधायक दलकिनेता महबूब आलम भी इस बार कटिहार में 5-6 सीट के साथ कटिहार लोकसभा सीट से इंडिया गडबंधन के तरब से उनकी दावेदारी को मजबूत मान रहे हैं जबकि राज़त के राज़सभा सांसद एहमद असफाक करीम इस मामले में खुल कर तो कुछ नहीं कहते लेकिन लगतार पिछले कुछ महीनों से जीले के कारेक्रम में उनकी भागिदारी को लेकर चरचाईया है कि राज़त भी राज़सभा सांसद के रूप में असफाक करीम को लोकसभा चुनाप के मैदान में उतारने के लिए त्यारी कर रही है इन सब के बीच वर्तमान सांसद कहते हैं कि उन्होंने काम क्या है और लोग भी चाते हैं कि एक बार उन्हें फिर मौका मिले और जद्योग के सुला सांसद तो पहले से ही है जहां तक कॉंग्रेस का सवाल है कॉंग्रेस का सीट परंपारिक रूप से किसंगंच का रहा है इसलिए कटिहार के लिए इंडिया गडबंधन में और कोई आप्शन बनता ही नहीं है फिलाल महा गडबंधन की राजनितिक रस्सा कसी को लेकर भाजपा वेट और वाच के मूड में है क्योंकि उनके पांस भी लोग सभा चुनाब लड़ने के लिए दावेदारी की एक लंबी फहरिस्त है इंडिया गडबंधन के सिनारियो इसमें एक हर दिन नया दरा रहा है अब महबोव अलम भी दावा कर रहे हैं कि वो भी लोग सभा की उमीदवार है किस तरह से तेखते हैं आपकोदे उमीदवार है इस तरह यह जो पहले से हम लो यह बात लगतार कह रहे हैं अपनी मिटिंग में कर रहे हैं वरकल's की मिटिंग में कह रहे हैं कि जो हमारे इंडिया गडबंधन का उपिदवार होगा चाहे वो किसी भी पार्टी से उसका संबंध हो, हम पूरी तरह से उसके लिए काम करेंगा, उसको समस्तर करेंगा. हम कभी ये दावा नहीं करते हैं कि हमको मिदवार बनाया जाए, जाएर है कि हम जब कॉलिशनल कमीटी की बैठव होगी, जो हमारे पार्टी के अध्यक्ष हैं और उसे जिमजार लोग हैं, वो उनके साथ बैठेगे, और बातचीत होगी, बातचीत के बाद ही कोई रास्ता न इंडिया को गड़बंदर की, तो उस बैठक में ही फैसला होगा, और जो भी फैसला होगा, वो सर्फ समतिस होगा, कोई दरार नहीं आएगा, तो यह जो नाम अपना उपना होडा महुआ लाम, कोई भी कर सकता है, हर पार्टी, देखे, जितनी भी गड़बंदर की जितनी किया जाए, और सांपरदाइक फासी बात का चेहरा जो भी नकाब हो चुका है, उससे मुकाबला किया जाए, और उस मुकाबला में, राजनितिक तोर पर संसदीय मोर्चा में, हमारी पार्टी, कटियार में, एक मजबूत पार्टी के रूप में खड़ी है, एक लंबे समय स पिछले 40 साल से हम लोग यहां संगर्श कर रहे हैं, करीब मजदूर किसान, आडिवासी, जमीन, शिक्मी, बटाइदारी और जनबादी ताकती की हिफाज़त, पत्रकारिता की हिफाज़त के लिए हम लोग लड़ते आ रहे हैं, इसलिए हमारा भी मजबूत दावेदारी है कि यह सिट हम लोग को दिया जाएं, कितना सिट पर दावेदारी है देहर में अपने अभी पास सिट पर दावेदारी है, अचा हल के दिनों में मुख्मंदी से भी आप गुप्त बैठा कुई है, आपकी दावेदारी कितना मजबूत है, वेटे क्या हावाले से अप चर्च कि यह अलग-अलग लोग का बयान देने का जो एक दिल्चस्पी है, चसका है, उन तमाम चीजों पर बात हो रहे थी हम लोग कहा कि संजम बरते हैं हम लोग और कटियार को आप भी देख रहे हैं, हम लोग भी देख रहे हैं, इस मद्दे नजर हम लोगों ने अपनी दावे अवरे में संग हुए ऐस ओने लोग को तिन-स बार दो-दो बार और काम करने का मौत मिला है, अब देखते हैं, हमको कैसा मौत मिलता है हमारी पाठी हमारा नेता कटियार की जनता क्या सोच रही है, लेकिन मेरा एक मतरण लक्ष्च है कि मौका मिला है काम किये हैं कोरोना काल में काम किये मौका मिलेगा काम करेंगे और उसके सिवाब बहुत कुछ नहीं जा एक चीज है इंडिया गडवन्धन दावे तो बड़ा बड़ा करें कहीं सूर्थाल विखर रहे हैं परीकनबर का भी दावा है महुवालम का दावा रहा है राजद भी अपना दावा कुछ तो कहीं नहीं इस पर कुछ कंफ्यूजन तो राजनीती में दावा ने करेंगे तो कैसे हो आपका हारे आपका हमारे जितने भी गडवन्धन के लोग हैं पार्टी है सब पार्टी मजबूत है एक रुकता से वह लोग दावा कर रहे है और दावा करना ही चाहिए दावा के हवा किसे पक्ष में आपके पक्ष में है ना इस तरह कि यह सीट मान्य निथिश कुमार जी का है हम लोगा वीनिंग सीट है और जिस तरह से किसंगन सीट कॉंग्रेस का है तो सब लोगों का मन में है कि कॉंग्रेस का एक सिटिंग सीट है तो वो सीट कॉंग्रेस के पास जाना चाहिए अगर किसंगंज में ये भाव है तो कटिया देश दुने की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे स्ट्रिट बस यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें धन्यवाद